Hello friends, Dilli Wali Barbie में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछले एपिसोड में आपने देखा था कि एक मगरमच्छ ने बच्चों के ऊपर हमला कर दिया था। अरे कोई बचाओ हमें, कोई बचाओ, खा जाएगा हमें। तो आइए देखते हैं आगे क्या होता है। आइए आइए अंकल आइए, ये देखिए। अरे अरे ये सब कैसे हो गया बच्चों? हे भगवान, क्या हो गया मेरे बच्चों को? अरे ये तो सारे बच्चे घायल हो गए हैं। मम्मी बहुत दर्द हो रहा है मम्मी। हाँ आंटी, ये देखो कितना खून निकल रहा है हम सबका। विवेक जी जल्दी इन्हें हॉस्पिटल ले चलिए। हाँ हाँ, इसीलिए तो मैं गाड़ी लेकर आया हूँ। चलो चलो बच्चों को जल्दी गाड़ी में बिठाते हैं। हाँ हाँ जल्दी गाड़ी में बिठाते हैं, बच्चे गीले हो गए हैं। हाँ बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है। हाँ बच्चों जल्दी से ठीक हो जाओगे, चलो हॉस्पिटल चलते हैं हम। मना करती हूँ कि तुम लोग तालाब में मत खेला करो। चलो सपना जल्दी बैठो। हाँ हाँ बैठ रही हूँ। हे भगवान, जल्दी से ठीक कर दो इन्हें। और यहाँ सभी हॉस्पिटल आ जाते हैं। सिस्टर जल्दी से डॉक्टर को बुलाइए, बहुत इमरजेंसी केस है। अरे क्या हुआ इन बच्चों को? अरे सिस्टर, एक मगरमच्छ ने इन बच्चों के ऊपर हमला कर दिया है। अरे ये तो बहुत सीरियस केस है, आप इन बच्चों को यहाँ लेटाइए, मैं डॉक्टर का साहब को बुला के लाती हूँ। यहाँ लेट जाओ बच्चों। बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है। अभी डॉक्टर अंकल आ रहे हैं बेटा, सब ठीक कर देंगे। सर इन बच्चों को एडमिट करना पड़ेगा। देखिए मगरमच्छ ने कितना बुरा हाल किया है इन बेचारों का। अरे मगरमच्छ तो बड़ा खतरनाक होता है, ये बच्चे कैसे पहुंच गए मगरमच्छ के पास? डॉक्टर साहब बच्चे तालाब में नहा रहे थे, वहीं मगरमच्छ ने इनके ऊपर हमला कर दिया। डॉक्टर साहब कोई घबराने की बात तो नहीं है ना, बच्चे ठीक तो हो जाएंगे ना? हाँ हाँ बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, आप घबराइए मत। आप दोनों बाहर इंतजार कीजिए, यहाँ पेशेंट के पास रुकना अलाउड नहीं है। डॉक्टर साहब मुझे अपने बच्चों के पास ही रुकने दीजिए। आ बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है। देखिए आप बाहर जाइए, हमें बच्चों का इलाज करने दीजिए। चलो सपना हम बाहर बैठते हैं। घबराओ मत बच्चों, मैं सब ठीक कर दूंगा। पहले कॉटन से तुम्हारे घाव को साफ कर देता हूँ। आ दर्द हो रहा है, दर्द हो रहा है। अब दर्द तो होगा ही। अरे मगरमच्छ ने काटा है भाई, कोई चूहे ने थोड़ी काटा है। लाओ बेटा। डॉक्टर अंकल मेरे तो हाथ में काटा है। आ आ आ मेरे भी हाथ में काटा है। हाँ हाँ बेटा मैं सब ठीक कर दूंगा, घबराओ मत। आ आ सिस्टर जरा बैंडेज लाना। ये लीजिए सर। डॉक्टर अंकल हमें जल्दी से ठीक कर दीजिए। हाँ बेटा बैंडेज कर देता हूँ मैं अभी। ये लो बेटा तुम्हारा बैंडेज हो गया, और ये तुम्हारा भी हो गया। लो। अकेले तालाब पर मत जाया करो बच्चों, वहाँ जंगली जानवर पानी पीने आते हैं। ये लो बेटा तुम्हारा भी हो गया। डॉक्टर अंकल वो क्रोकोडाइल बोल रहा था कि तुम खाने में बहुत टेस्टी हो। अच्छा उसकी ये मजाल। ये लो बेटा तुम्हारा भी बैंडेज हो गया।
आ, बहुत दर्द हो रहा है डॉक्टर अंकल। सिस्टर जरा पेन किलर देना बच्चों को। ठीक है सर, इसमें दवाई निकाल लेती हूँ। कितनी गंदी स्मेल है इसकी। अ, मैं नहीं पी सकता, मैं तो उल्टी कर दूंगा। अरे बेटा, लेकिन तुम्हें ये दवाई पीनी पड़ेगी। नहीं नहीं, हम नहीं पी सकते, बहुत गंदी होती है दवाई।
नहीं हम भी हम भी नहीं पी दवाई, बहुत होती है होती है।
ये बच्चे ऐसे नहीं मानेंगे। अच्छा देखो, ये ड्रॉपर से दवाई कौन पिएगा? बचपन में पीते थे ना तुम लोग इससे दवाई। देखो ये कैसे पुच पुच होता है, ये देखो ये देखो कैसे पीते थे तुम लोग बचपन में, है ना? ऐसे पीते थे ना? अरे हाँ, बचपन में मम्मी ऐसे ही पिलाती थी। तो चलो अभी भी पी लो, मुंह खोलो मुंह खोलो। आ ए पुच, अ, अ। बस बस हो गया हो गया। अरे मैं भी पीऊंगी, मैं भी पीऊंगी पुच पुच वाली दवाई। ये लो ये लो, मुंह खोलो मुंह खोलो, पुच। अ, अ। चलो बेटा तुम भी मुंह खोलो, ए पुच। अ। <laughs> बचपन में मैं भी पीता था, तो चलो अब भी पी लो, बचपन की याद ताजा कर लो। ए पुच, अ। बस बस हो गया हो गया, सबने दवाई पी ली। सिस्टर जरा जाकर देखो, रूम नंबर फोर में एक पेशेंट को पानी चढ़ाना है। मैं अभी आता हूँ। ठीक है बच्चों, तुम आराम करो, मैं अभी आती हूँ। पेशेंट को पानी चढ़ाना है, कहीं हमें भी तो पानी नहीं चढ़ा देंगे। हाँ मुझे भी डर लग रहा है, कहीं हमें पानी तो नहीं चढ़ा देंगे। पानी का तो मुझे नहीं पता, लेकिन इंजेक्शन तो जरूर लगाएंगे। वो देखो, मैं एक काम करता हूँ, इस इंजेक्शन को कहीं छुपा देता हूँ। जब ये इंजेक्शन ही नहीं रहेगा तो हमें लगाएंगे क्या? हाँ विक्की, तुम सही कह रहे हो, उसे छुपा देते हैं कहीं। देखो यहाँ इस पौधे के अंदर मैं इसे छुपा देता हूँ, फिर मिलेगा ही नहीं किसी को। और फिर विक्की इंजेक्शन छुपा देता है। चलो अब हम बच जाएंगे। अरे सिस्टर जरा इंजेक्शन लाना, इन बच्चों को भी तो लगाना है। अरे सर धीरे बोलिए, ये बच्चे इंजेक्शन का नाम सुनते ही डर जाते हैं और छुपने लगते हैं। नहीं नहीं नर्स दीदी, हम बिल्कुल नहीं डरते इंजेक्शन से, लगा दो हमें इंजेक्शन। मिलेगा तब तो लगाओगी। हाँ? अरे चुप रहो चुप रहो, नर्स दीदी सुन लेंगी। अरे कहाँ रख दिया इंजेक्शन, यही तो रखा था। उधर टेबल पे तो नहीं रख दिया? अरे यहाँ भी नहीं है। सर मैंने यहाँ इंजेक्शन रखा था, आपने कहीं हटाया क्या? नहीं सिस्टर, मैंने तो नहीं हटाया। लगाओ लगाओ नर्स दीदी, हमें जल्दी इंजेक्शन लगाओ। हाँ हम तो इंजेक्शन से बिल्कुल नहीं डरते। अरे लेकिन मैंने यही तो रखा था। आज तो किसी कीमत पे इंजेक्शन नहीं मिलने वाला नर्स दीदी। सर अब क्या करें, इंजेक्शन तो मिल ही नहीं रहा है। कोई बात नहीं सिस्टर, नया सिरिंज निकालो, उसमें दवाई भरो। क्या नया सिरिंज?
क्या नया सिरिंज?
ठीक है सर, मैं नया सिरिंज लाती हूँ। हे भगवान, अब हम नहीं बच सकते। ये रहा सर नया सिरिंज, इसमें दवाई भरती हूँ। दवाई भर लूँ इसमें पहले मैं।
No, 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 no.
दवाई को मिक्स कर लो अच्छे से। हाँ सर, कर देती हूँ। अरे बाप रे, ऐसे ही हमारे अंदर ये दवाई जाएगी। ये लीजिए सर। चलो आ जाओ बच्चों, तुम तो बहुत बहादुर हो। नहीं नहीं डॉक्टर अंकल, मुझसे ज्यादा बहादुर तो ये लड़कियां हैं, पहले इनको लगाइए। लेकिन तुम तो अभी बोल रहे थे कि तुम्हें इंजेक्शन से डर नहीं लगता है। नहीं नहीं डॉक्टर अंकल, पहले इनको लगाइए ना, मैं बाद में लगवा लूंगा। नहीं डॉक्टर अंकल, पहले इसको लगाइए, इसी ने इंजेक्शन छुपाया है। क्या इंजेक्शन छुपाया है? अरे चिक्की, तू अपना मुंह बंद नहीं रख सकती। अच्छा, और हम कब से इंजेक्शन ढूंढ रहे हैं। अच्छा बच्चियों आ जाओ, पहले तुम्हें लगा देता हूँ, उसको तो मैं बाद में देखता हूँ। ए ए ए, धीरे से डॉक्टर अंकल, धीरे से। हाँ बेटा धीरे से। आ लाओ बेटा तुम भी लगा लो। नहीं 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 नहीं, आ चलो बेटा आ जाओ। नहीं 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 नहीं, आ हाँ जी। देखिए डॉक्टर अंकल, मैं बिना इंजेक्शन के ही ठीक हो जाऊंगा, प्लीज मुझे इंजेक्शन मत लगाइए। अच्छा पहले तुम ये बताओ कि तुमने इंजेक्शन छुपाया कहाँ है? हाँ हाँ मैं अभी बताता हूँ, मैं बता दूंगा तो आप मुझे इंजेक्शन नहीं लगाओगे ना? अभी बताता हूँ मैं। ये देखिए कहाँ छुपाया है मैंने इंजेक्शन, ये लीजिए अपना इंजेक्शन लीजिए। ये देखो कहाँ छुपाया है इसने। अब आप मुझे इंजेक्शन नहीं लगाओगे ना डॉक्टर अंकल? हाथ में बहुत दर्द होता है। तुम्हारे हाथ में कौन इंजेक्शन लगाएगा बेटा, मैं तो तुम्हारे बम में लगाऊंगा। नहीं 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 डॉक्टर अंकल, नहीं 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 नहीं। बाय फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Dilli Wali Barbie. Bye bye.